विद्यार्थियों, ल्हासा की ओर पाठ के पिछले भाग में हम सभी ने पढ़ा कि जब वह लेखक ऊंचाई पर चढ़ने लगा अपने घोड़े के साथ तो उसका घोड़ा बहुत थक चुका था और धीरे धीरे भी चलने लगा, इसलिए लेखक पिछड़ जाता है और जिस रास्ते से लेखक जा रहा था उसके बारे में उसे पता चला कि वह गलत मार्ग पर जा रहा था। पुनः वापस होकर के वह सही रास्ते पर जब पहुँचा तो सुमति जो है गुस्से से लाल हो गया। वास्तव में इसमें उसका दोष नहीं था, लेकिन लंगकोर में उसे चाय, सत्तू, थुप्पा नामक पेय पदार्थ खाने को मिला। यहाँ उसे ठहरने का अच्छा स्थान भी मिला था। पाठ के अंतिम भाग में हम पढ़ते हैं, लेखक ये लिखता है कि जब हम तिंगरी के विशाल मैदान में थे तो पहाड़ों से घिरा टापू सा मालूम होता था, जिसमें दूर दूर तक एक छोटी सी पहाड़ी मैदान के भीतर दिखाई पड़ती है। उसी पहाड़ी का नाम है तिंगरी समाधिगिरी। आसपास के गाँव में भी सुमति के कितने ही यजमान थे। कपड़े की पतली पतली चिरी बत्तियों के गंडे खत्म नहीं हो सकते थे, क्योंकि बोध गया से लाए कपड़े के खत्म हो जाने पर किसी कपड़े से बोध गया का गंडा बना लेते थे। गंडा शब्द का अर्थ है मंत्र पढ़कर गांठ लगाया हुआ धागा या कपड़ा। चीरी शब्द का अर्थ है फाड़ी हुई। <clears throat> वह अपने यजमानों के पास जाना चाहते थे। मैंने सोचा यह तो हफ्ता भर इधर ही लगा देंगे। मैंने उनसे कहा कि जिस गांव में ठहरना हो उसमें भले ही गंडे बांट दो, मगर आसपास के गांव में मत जाओ। इसके लिए मैं तुम्हें ल्हासा पहुंचकर रुपए दे दूंगा। सुमति ने स्वीकार किया। दूसरे दिन हमने भरिया ढूंढने की कोशिश की। यहाँ भरिया शब्द का अर्थ है भारवाहक, जो सामान को ढोने का कार्य करता है, लेकिन कोई न मिलता। सवेरे ही चल दिए होते तो अच्छा था, लेकिन अब दस ग्यारह बजे की तेज धूप में चलना पड़ रहा था। तिब्बत की धूप भी बहुत कड़ी मालूम होती है। यद्यपि थोड़े से भी मोटे कपड़े से सिर को ढक लें तो गर्मी खत्म हो जाती है। आप दो बजे सूरज की ओर मुँह करके चल रहे हैं। ललाट धूप से जल रहा है और पीछे का कंधा बर्फ़ हो रहा है। फिर हमने पीठ पर अपनी अपनी चीज़ें लादी, डंडा हाथ में लिया और चल पड़े। यद्यपि सुमति के परिचित तिंगरी में भी थे, लेकिन वह एक और यजमान से मिलना चाहते थे, इसलिए आदमी मिलने का बहाना कर सेकर विहार की ओर चलने के लिए कहा। तिब्बत की ज़मीन बहुत अधिक छोटे बड़े जागीरदारों में बटी है। इन जागीरों का बहुत ज़्यादा हिस्सा मठों अर्थात विहारों के हाथ में है। अपनी अपनी जागीर में हर एक जागीरदार कुछ खेती खुद भी कराता है, जिसके लिए मजदूर बेगार में मिल जाते हैं। बेगार मतलब बिना पैसे दिए हुए। खेती का इंतज़ाम देखने के लिए वहाँ कोई भिक्षु भेजा जाता है, जो जागीर के आदमियों के लिए राजा से कम नहीं होता। शेखर की खेती के मुखिया भिक्षु नम से बड़े भद्र अर्थात सज्जन पुरुष थे। वह बहुत प्रेम से मिले। हालाँकि उस वक्त मेरा वेश ऐसा नहीं था कि उन्हें कुछ भी ख्याल करना चाहिए था। यहाँ एक अच्छा मंदिर था जिसे कंजूर कंजूर का अर्थ है बुद्ध वचन का अनुवाद की हस्तलिखित 103 पोथियाँ रखी हुई थीं और मेरा आसन भी वहीं लगा। वह बड़े मोटे कागज़ पर अच्छे अक्षरों में लिखी हुई थी। एक एक पोथी पंद्रह पंद्रह सेर से कम वज़न की नहीं रही होगी। सुमत ने फिर आसपास अपने यजमानों के पास जाने के बारे में पूछा, मैं अब पुस्तकों के भीतर था। इसका मतलब ये था कि लेखक जो है, पुस्तकें पढ़ने में मग्न था, इसलिए मैंने उन्हें जाने के लिए कह दिया। दूसरे दिन वह गए। मैंने समझा था कि दो तीन दिन लगेंगे, लेकिन वह उसी दिन दोपहर बाद चले आए। तिंगरी गाँव वहाँ से बहुत दूर नहीं था। हमने अपना अपना सामान पीठ पर उठाया और भिक्षु नमसे से विदाई लेकर चल पड़े। विद्यार्थियों, पाठ के अंतिम भाग का अध्ययन हम सबने किया, जिसका सारांश इस प्रकार है।
वह स्थान पहाड़ों के टापू के समान प्रतीत हो रहा था। ये लोग वहाँ गए, उसके अंदर तिंगरी समाधि नाम की पहाड़ी दृष्टिगोचर होती थी, दिखाई पड़ती थी। इस गाँव में सुमति के अनेक जजमान थे, जो उसे कपड़े के गंडे बनाकर देते थे। वह अपने यजमानों के पास मिलने जाना चाहता था। इसमें एक सप्ताह तो लग ही जाता। अतः लेखक ने सुमति को कहा, वह और कहीं ना जाकर इसी गाँव में गंडों का वितरण करे। ल्हासा पहुंचकर उसे रुपए मिल जाएँगे। सुमति मान गया। दूसरे दिन अपनी, उन्हें अपनी ही पीठ पर सामान लादकर चलना पड़ा, क्योंकि उस दिन उन्हें कोई मजदूर न मिला। धूप तेज और अजीब सी थी, पर वे फिर भी चलते रहे। उनका कंधा पीछे से ठंडा हो गया था। वे सेकर विहार की ओर निकल पड़े। तिब्बत अनेक जागीरों में बटी पड़ी है। जागीरदार स्वयं खेती करते और एक भिक्षु को रखते थे, जो उनकी खेती बाड़ी का सारा इंतज़ाम देखता था। वह किसी राजा से कम न होता था। सेकर का मुखिया जो अत्यंत सज्जन था, बड़े प्रेम भाव से लेखक से मिला। वहाँ उन्हें एक मंदिर में ले जाया गया, जहाँ बुद्ध वचन की अनुवादित हस्तलिखित 103 पोथियाँ थीं। वहीं लेखक को एक आसन मिला। लेखक इनको पढ़ने लगा। सुमति अपने यजमान से मिलने के लिए जा चुका था, किंतु वह दूसरे दिन दोपहर तक लौट आया और दोनों ने सामान उठाया तथा भिक्षु नमसे से विदाई लेकर प्रस्थान किया। विद्यार्थियों, यहाँ कंडे शब्द का अर्थ है गाय भैंस के गोबर से बने उपले जो ईंधन के काम में आते हैं। सुमति जो शब्द है, सुमति नाम का व्यक्ति जो लेखक को यात्रा के दौरान मिला, एक मंगोल भिक्षुक है जिसका नाम लोबजंग शेख था। इसका अर्थ है सुमति, प्रज्ञ।
विद्यार्थियों, राहुल सांकृत्यायन का लिखा हुआ यह पाठ ल्हासा की ओर आज समाप्त होता है। आपको किसी प्रकार की मुश्किल आ रहा हो इस पाठ को समझने में तो आप मेरे व्यक्तिगत नंबर पर संपर्क करें। धन्यवाद।